हरिओम, आप लोगों का Maya Graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज मैं CorelDRAW में इमेज का बैकग्राउंड कैसे निकालना है उसके बारे में बता रहा हूँ। जैसे अभी एक इधर राइट क्लिक करो, एम्प्टी स्पेस पे राइट क्लिक करना है, राइट क्लिक करके इंपोर्ट करता हूँ, इस इमेज को ले लेता हूँ। लेके अभी क्लिक करता हूँ तो क्या है, एक्चुअली क्या है, ऐसे ही क्लिक करेंगे तो क्या होता है, जो एक्चुअल साइज़ है वो आ जाता है। सो अभी इसको डिलीट करता हूँ, फिर से राइट क्लिक करके इंपोर्ट में जाओ, इंपोर्ट में जाके आप क्या करो, इसको डबल क्लिक करके इधर क्लिक करके आप ड्रैग करेंगे तो आप कितना ड्रैग करते हो उतना आता है। ओके, ये आपको समझ में आ गया। यानी एक बिटमैप इमेज है, ये क्या है, एक बिटमैप इमेज है। अभी देखो इसको मैं एक बैकग्राउंड देता हूँ, एक दूसरा कलर दे देता हूँ, इसको पेज डाउन करता हूँ तो इसमें क्या है, ये बैकग्राउंड आ रहा है, यानी इधर वाइट बैकग्राउंड आ रहा है। अभी इस वाइट बैकग्राउंड को हमको निकालना है। सो अभी इसके लिए मैं क्या करूँगा, अभी एक इसको सिलेक्ट कर लो, सिलेक्ट करके आप क्या करो, इधर बिटमैप में आता हूँ, इसके अंदर क्या है आउटलाइन ट्रेस करके है, इसके अंदर क्लिप आर्ट में आता हूँ। क्लिप आर्ट में आने के बाद क्या है, थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ। अभी क्या है, जो पीछे का जो बैकग्राउंड वाइट है उसको हमको निकालना है। तो अभी जो डिफ़ॉल्ट में है वो रीडिंग ले चुका है अभी, तो उसी रीडिंग से क्या है एज टू एज इसमें सिलेक्शन हो चुका है। सो अभी इसमें क्या करता हूँ, रिमूव बैकग्राउंड ये एक्टिव रखना है, जो बैकग्राउंड है वो रिमूव कर देता है। अगर स्पेसिफिक कलर वगैरह है तो आप क्या है इधर आके इसको क्लिक करके आई ड्रॉप से भी आप क्या है इधर सिलेक्ट कर सकते हैं। अभी इसको क्या है, ऐसे स्पेसिफिक कलर में आके ऐसे क्लिक करूँगा तो वो जो कलर कहाँ पे है उसको ले लेता है वो। सो इसको सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट किया तो अभी क्या है वो कलर लिया है। सो अभी इसमें क्या करो, रिमूव ऑब्जेक्ट ओवरलैप कहीं पे हुआ है तो उसको रिमूव कर देता है। सो इसको रिमूव बैकग्राउंड तो एक्टिव रखना है, रख के इसको मैं क्या करता हूँ, एंटर दे दो आप, तो वो क्या हो जाता है वो। सो अभी क्या हुआ, ये क्लिप आर्ट हो गया। अभी इसको मैं बाजू ऐसे सरकाता हूँ, अभी देखो ये क्या है, ऐसे आया, इसका बैकग्राउंड हमने निकाला हुआ था तो वो बैकग्राउंड नहीं आया इधर, तो इसको ऐसे बाजू में रखता हूँ, इसको आप ऐसे ले लो। सो इसको आप अनग्रुप भी कर सकते हैं, राइट क्लिक करके अनग्रुप कर दो। तो अभी जहाँ पे ये बैकग्राउंड आपको ये नहीं चाहिए तो इसको सेलेक्ट करके आप क्या करो, डिलीट कर दो। इधर थोड़ा वाइट है, इस पोर्शन को भी निकाल देता हूँ। जहाँ पे आपको वाइट नहीं चाहिए उसको आप निकाल सकते हैं, इधर तो रखता हूँ। ओके, सो इधर अगर आपको नहीं चाहिए तो आप इसको सेलेक्ट करके आप डिलीट कर सकते हैं। ओके, ऐसे निकाल सकते हैं। सो अभी इसमें ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी देखो इसका कंप्लीट बैकग्राउंड निकल गया। इस तरह क्या है, आप CorelDRAW में बैकग्राउंड को एडिट आप कर सकते हैं। जब ये प्लेन रहता है तभी आप क्या है इसका यूज़ ले सकते हैं, जब बैकग्राउंड प्लेन रहता है तभी इसका आप यूज़ ले सकते हैं। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।